गाजीपूर यानि की दिल्ली पुलिस के एक्शन के बाद यूपी पुलिस आई एक्शन मोड में आप इस वक्त तस्वीरे देख सकते हैं यहाँ पर गाजीपूर बॉर्डर पर मौजूद हूँ और यहाँ पर SSP पवन कुमार जी आये हैं और यूपी पुलिस का पूरा पुलिस इसको खोल रही है और इस वक्त गाजीपूर बॉर्डर पहुंच चुके हैं किसानों से बादचीच चल रही है क्योंकि सुप्रीम कोट का एक आदेश आया था सुप्रीम कोट के आदेश में कहा गया था कि भाई रास्ता जो है रास्ता आम जनता के चलने के लिए ह ना कि सडकों पर टेंट लगाकर रास्ते को रोकने के लिए लेकिन जब राकेश्टी कैट से सवाल को किया गया तो राकेश्टी कैट ने ये जवाब दिया कि हम तो दिल्ली जाना चाहते हैं लेकिन दिल्ली पुलिस ने रास्ता बंद किया हुआ है किसानों ने कोई रास्त पुलिस भी है क्योंकि जो रास्ता सुचारों रूप से खुलना चाहिए इस रास्ते को अब दिल्ली पुलिस तो खोल रही है लेकिन जो रास्ता यूपिस से बंद है उसको भी खोलने की बाची चल रही है कि आखिर रण नीती बना कर इस रास्ते को खोला जाएगा और आम ज इसकी सीमा पर जो रास्ता बंद आ खोड़ा के सामने क्या उसको भी खोला जाएगा सरु अभी सभी स्थर पर वारता चल लई है जो यहां पर हो रहा है अभी उसके हालातों पर जायजा लिया जा रहा है उसके बाद में जितने भी इसके स्टेक ओल्ड रहें किसान है प्रसास के करम में जारी है क्योंकि काफी लंबे समय से चल रहा है कोई भी एक्षन है वो कोई भी रन नहीं थी है वो सोच समझ के उसे हिसाब से बना के उसके कारवाई की जाती है ताकि उसके रिपरकर्सन है वो उतने नेगटिव ना हो तो यह वारता का करम सभी स्थर पर चल रहा है कि इसके बाद में क्या कारवाइच की जाए ताकि लो एंड ओडर है वो ना बिगड़े और ट्रेफिक स्मूझ चलता है आज सुचारू रूप से रास्ता खोल दिया जाएगा आम जंता के चलने के लिए अभी इसमें देखते हैं वो बैरिकेटिंग हट रही है और बारता कि अगर दिली पिली फिरेटिंग हटा देती है तो फिर आपक चैक्शन रही है उसब आगे मूमेट क्या ओना वह देखने के बाद ही है कर दी